नवर्शकार आप देख रहे हैं सिल्क टीवी और मैं हूँ आपके साथ निशा आईए करते हैं खबरों के शिर्वाद सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेट लाइन्स पर स्वास्तिक इंदर प्रभारी ने पतका दुरुपियों कर सरकारी योजनों की राशी परिवार की खाते में क्या ट्रांस्टर पांच सदसे टीम ने शुरू की जाज विश्वशर अभवर में आग और बीपैसी प्रश्ण पत्र लीक मामले में पूर्व शांसत ने सरकार पर खड़े के सवाल कहा घुटाले बासों को बच्छाने के लिए रची गई शाजिस राश्री रोक अदालत में पंदर सों मामले का हुआ निश्पादन 6,46 लाग की राशी पर हुआ समझ जोटा और पीजी तिहास भुभाग में वख्यान माला का हुआ आयोज और वक्ताओं निकादी कारों के साथ कर्टवियों के प्रती रहे जागरू अब खबरे विस्तार से कहलगाओं के रशरपूर थानाच छेत्र अंतरगर्थ मोहनपूर एक चारी मुख्य मार्ग के समीप धनोरा गउ में शनिवार को तेज रफ्तार आनियंद्र ट्रक की चपेट में आने से दो व्यक्ति की मौत मौके पर ही हो गई रितकों की पहचान धनोरा गउन निवासी गोविंद पासवान के पूत्र मैनी पासवान और महिश पासवान के रूप में हुई है बताया जा रहा है कि शनिवार को ही महिश पासवान की बेटी की शादी होने वाली थी और शाम में कहल गउन थाना छेत्री के लगमा गउन से बारात आने वाली थी जबकि इसको लेकर घर में जशने का महोल था लेकिन अचानक हुए इस हाथसे की ख़वर ने जशने के महोल को माता में बदल दिया दोनों मृतक आपस में चाचा भतीजे थे जिसे सनोखर की ओट से आ रही तेज रफ्तार अनियंदित हाईवा ने घर के सामने ही कुचल दिया इधर ग्रामीनों ने खदेर कर हाईवा और उसके खलास्ची को पकड़ लिया है जिसके बाद ग्रामीनों ने उसके जम कर धुनाई कर दी हाला कि हाईवा चालक अपनी जान बचा कर मौके से फरार हो गया वहीं आक्रोशित ग्रामीनों ने मुआपसे की मांग को लेकर बास बल्ला लगा कर शड़क जाम कर दिया जबकि घटना के जानकारी मिलते ही रसलपूर्थ हाना प्रभारी कनिया कुमार दलवल के साथ घटना अस्थल पर पहुँचे और आक्रोशित ग्रामीनों को समझा बुजा कर शान कर वाया नवगच्या प्राथमिक स्वास्ति कींद्र के प्रभारी डॉक्टर वरुन कुमार दुआरा सरकारी कारिकरम मेरा परिवार को लाब पहुचाने के मामले में सिवर सरजन उमेज सर्मा ने पास सदस्य जास टीम का गठन किया है जिसमें ACMO डॉक्टर अंजना कुमारी जिला प्रती रक्षन पदाधिकारी डॉक्टर मनोच कुमार चौधरी जिला यक्ष्मा पदाधिकारी डॉक्टर दीनाना जिला कारिकरम प्रवंदक मुहमत पैसान आलम अश्रफी और जिला लेखा प्रवंदक विकास कुमार को शाम 22 को लेकर जांच के बाद डॉक्टर अंजना कुमारी ने खा कि प्रभारी पर जो भी आरोप लगाए गए थे उन सभी विंदू पर जांच कर सभी फाइलों को देखा गया है और उनसे संबंदित कर्मियों से भी पूस्ताच की गई है साथ ही उन्हों ने जांच के विस्तित रिपोर्ट सिवल सजन डॉक्टर उमेज सर्मा को सौपने की बाद कही बतादे कि नवगच्य प्रात्मिक सौस्ति केंदर प्रभारी डॉक्टर वरुन कुमार पर उनके पत का गलत पाइदा उठाते हुए सरकारी योजना के लिए मिली राशी अपने पिता और पत्नी के खाते में ट्रांसपर करवाने का मामला सामने आया था जिस पर विभाग द्वारा ज्राच की जा रही है पत्ना के विश्वशररय भवन में आक लगने के मामले को लेकर पूर्विशांसत पप्पु यादफ ने गमभीर आरोप लगाया है पप्पु यादफ का कहना है कि विश्वशरय भवन में आक लगी नहीं है बलकि लगवाई गई है दरसल आचार सनिता उ लंगन मामले में शनिवार को पपु यादक मधेपूरा कोट पहुचे थे जहां पूर्वे शांसत ने कहा कि उन्हें इस मामले में कोट ने पूर्ण रूप से रिहाई दे दी है वहीं पूर्वे सांसद ने कहा कि विश्व शरीया भवर में जलनल योजना, आर यू और पी डवरूडी की फाइले थी और जितने पताधिकारी, नेता, ठेकेदार एवा माफिया इसमें शनलिप्त हैं उन सभी के संपत्ती की भी जाच होनी चाहिए जिसे विश्व शरीया भ वाहेनी के डीजी स्थोभा अहोतकर नमी प्रशास्रीक सहीलोक नहीं मिलने का गंभीर आरोप लगाया था, उन्होंनों कहा कि डीजी स्था अअउतकर के द्वारा लगाये गए गंभीर आरोपों यह पांच में बार आग लगी है बर्तमान सरकार के कार्जकाल में और मैं जितना समझता हूँ यह आग लगी नहीं आग लगाई गई इसकी पूरी इंक्वाईरी हो वहाँ जनल योजना का पूरा फाइल था आर यू का फाइल था पी डव्लू डी का फाइल था जो जो पदाधिकारी नेता और ठिकेदार माफिया इसमें इन्वल्ब थे उनकी पूरी जांच अर्बों की संपत्ती और पतना में तीन दिनों तक आग का नहीं भुजना सेंग नितीश कुमार को साम में जाना पड़ा सोभा औहुतकर जो डीजीपी है उन्होंने गंभीर आरोप लगाए है कि प्रसासनिक कॉपरिशन नहीं मिली सोभा औहुतकर के आरोप की जांच हो राश्ट्री विधिक सिवप राधिकार और विहार विधिक सिवप राधिकार के निर्देश पर सनिवार को भागलपूर वैवहार नियायाले परिशर इसने सभागार में जीला विधिक सिवप राधिकार की ओर से राश्ट्री लोग अदालत का आयोजन समहारों पुर्वक किया गया समहारों का उदखाटन जीला इवम सत्र नियायाधी सहट डालसा के अधेक्षिप गुपाल मिश्र जीला अधिकारी सुवरत कुमार सेन, वरी पुलीस अधिक्षक बाबूराम सिवल सरजन डॉक्टर उमेश शर्मा और डॉक्टर हेम शकर सर्मा ने सेयोक तुरूप से देपरजूलित कर किया वही राश्ट्री लोक अधालत उधगार्टन समहारों के अधेक्षिता करते हैं जीला जजज्ज शिप गुपाल मिश्र ने कहा कि काफी समय से लंबित मामलो और बादों के निश्पादन के लिए नालसा के नियमित अंतराल पर देश में राश्ट्री लोक अधालत का आयो होती है जबकि लोगों को आपसे सहमती के अधार पर मुकदमों का निफटारा हो जाता है इधर जिला अधिकारी से डालसा के उपाधियक शुबरत कमार सेंड में आम लोगो वादियों और पक्षकारों से राश्ट्री लोक अधालत का लाफ लेकर लंबित मामलों से और के आसानी से मामलों का निफ़ादन किया जा सकता है इसके अलावा कई पदाधिकारियों और नियाइक पदाधिकारियों ने कारिकरम को समवोधित किया मंज संचालन रमन करने किया वही इसके बाद कोट परिशर में बनाएं गए सभी बेंचू पर प्री लिटिगेशन बैं कोट परिशर में काफी भेड देखी गई वहीं इसको लेकर जिलावदिक सिवप प्राधिकार के सचीब अतूल बेट सिंग ने कहा कि शनिवार को हुए रास्टी लोग आदालत में कुल 1521 मामलों का निश्पादन हुआ इसमें कुल 6.76,3834 रुपे की राशी पर समझोता कराने आई लोग मौजूद रहें तो यह हमारे जो नियाइक पदादिकारी यहां से अपनी सेवा देटर के जा रहे हैं दूसरी स्टेशन पर यह उनके लिए एक बेहतर फैवर्य होगा हम लोग उने लगाता पिछले दो निश्टन लोग अहलत में 600 प्लस मुगत्मे क्रॉस किये हैं अब यह सबद चन्य वाली प्रिक्रिया होगी है जाहे हो आपने ओच नियादय कर पर हो या जिलास कर पर हो या लोग पीछे में पूर्ट सोथी है और लिए भगाता इसका आपने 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 श्टन लोग प्रतेटा रहता है और pops तकी जो पने अपने जो ताइम है तिलकामाजी भागरपूर विश्व विद्याले के सिनात कोतर प्राचीन भारती इतिहास संस्कृती इवं पुरातत्व वहाग में शनीवार को व्याख्यान माला का आयोजन किया गया कारिक्रम के शिर्वात कूल गीत से हुई वही विभागा देक्ष प्रोफेसर बिहारी लाल चौदरी और छात्रे छात्राओं ने मुख्य आती थी अजीत कुमार सिंग का स्वागत भूक के दे कर किया मानवा अधिकार विशेपर आयोजित व्याख्यान माला में Human Rights Organization के राज्य सचीब अजीत कुमार सिंग ने मानवा अधिकार और कर्तववे पर विस्तार पूर्बक चर्चा की अपने संबोधन में अजीत सिंग ने कहा कि अधिकार के साथ कर्तववे का इनुपारन करने से दूसरी के अधिकार का हनन नहीं होता साथी उन्होंने मानवा अधिकार के प्रयोग के जानकारी वे दी आर्टियाई कारिकरता अजीत सिंग ने खा कि हमें अपने अधिकारों के साथ साथ कर्टव्यों के प्रति हमेशा जागरूक रहना चाहिए उन्होंने बताए कि सज़क रहे बिना अधिकारों की प्राप्ति संभव नहीं है जबकि होटी डॉक्टर बिहारी लाल चौधी ने मानवा अधिकार की प्रासिंगिक्ता पर प्रकाश डाला मौके बर वहाग के सिक्षक, सुधार्ती एवं काफी संख्या में शाधर शात्राय मौझूद थे आप बोलते हैं कि हम मानव हैं, दो सर्थ है मानवा अधिकार मानव का मतलब हम लोग जितने लोग हैं ये मानव होट हैं को हम मसिपियन्स और हमको जर्म लेने के साथ ही जो जो अधिकार प्रास हुआ है इसको दोनों को संवली भूफ से मानभादिकार की संवया भी गई है और इसमें हम आगे भी चैर्चा करेंगे तो अबरी जैसे हम लोग अधिकार और करत्बी की बात करते हैं तो अधिकार सारे लोग समझ रहें कि यह हमारा अधिकार है यहां हमारा अहनम हो गया लेकिन तब तबी की बाता हम लोग कम करते हैं वीडियो में बधायक जी बार बालाओं का हाथ पकड़ कर स्टेज पर ठुमकर लगाते दिख रहे हैं और ज़रा इनकी अदा तो देखे यह महाशय बार बालाओं को फ्लाइंग किस विदेते दिखाई दे रहे हैं वहीं जब इसके बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि जब संगीत बसता है तो वो बेकाबू हो जाते हैं और थिरक नहीं लगते हैं गोपाल मंडल ने कहा कि पिछले दिनों उन्हें मुख्यमंत्री ने भी कॉल कर पूछा था कि आप नास्ते क्यों हैं तो उन्होंने सीम से कहा कि कलाकार कोई नाचने से कोई नहीं रोक सकता है अब तो चला एक छोटे से ब्रेक का फॉरन लोटिंगे देखते रही है सिल्क टिवी एक अवश्यक सूशना यह बच्चा गुंगा है और पाश मैई 2022 की सुवच छे वजे से लापता है जिसका नाम राज है पिता का नाम इम्तियास कुरैशी उम्र 12 वर्स रंग गूरा है बच्चे ने भूरे रंग का टी-शिर्ट एवं हरे रंग का ट्राउसर पहना है जो चंबेली चक रोट मौलाना चक फागरपूर बिहार का निवासी है बच्चे की जानकारी मिलने पर स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर सुषित करने की इक रुपा करें आपके नस्दी की शहर पहनसी बिहार में एक मात्र फार्मेसी कॉलेज Modern Institute of Pharmacy जिसमें आपको मिलेगी स्मार्ट क्लास, स्मार्ट लैब और लाइबरेजी जैसी अत्याधूनिक सुविधाएं अब आप भी D-Pharma और B-Pharma जैसे फार्मेसी कोर्स कर एक निश्चित सरकारी या गयर सरकारी संस्था में जौब पा सकते हैं साथ ही अपना खुद का मेडिकल स्टोर भी खोल सकते हैं इतना ही नहीं बिहार जारखन एवं केंदर सरकार द्वारा प्रदत छात्र विर्ती का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं आईए अपने बच्चों को इंटर के बाद फार्मेसी कोर्स करवा कर स्वास्त के छेत्र में उनका स्वर्निम भविश्य बनाएए ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपके स्वागत है बढ़ते हैं वगली ख़वर क्योंड भागलपूर की तिलकमानी जवारीपूर सित एक विवाब भवन में रविवार को नाराइनी नमस्तूते 2022 अबॉर्ट शिरो मनी इवं सांस्करतिक कारिकरम का आयोजन किया जाएगा जिसमें भागलपूर की वैसी महिलाओं को सम्मानित किया जाना है जो कई छेतरों में अपना विशेस योगदान दे चुकी है वहीं इसको लेकर प्रेस कॉन्फरेंस कर युवास समास्वे विजय कुमार यादफ ने कहा कि खेल, संगीत, सिक्षा, चिकित्सा या फिर समाजी कारिके छेतर में अपना महतपून योगदान देनी वाली महिलाओं को सम्मानित कर एक शुरूत की जाएगी उन्होंने बताये कि नारायनी नमस्तूते 2022 के कारिकर में भागरपूर के कलाकारो द्वारा रंगारं कारिकरम के भी प्रस्तूती दी जाएगी जबकि इस कारिकरम का उद्वेश नारी सश्रक्ती करन को बढ़ावाद दीना है मौकी पर संजर सहाब प्रिंस यादव समीत कई लोग मौचूद थे इसी कारण बर्ष मुझे बाहर जाना पड़ गया और महिला दिवस्किति नहीं कर पाए और उसको देखते विए उसका समय बढ़ाया गया बढ़ा के ये 15 तारिक यानी की कल कल जो है साम तीन वज़े से बिरिंदावन भवन जवारीपूर में इसका कारिकरम रखा गया है जिसमें कुछ सांस्किति कारिकरम के साथ साथ महिलाओं का समाजी काम में खी स्ञंवानिद करने कारी का समय समय के लिए कितने लोग को वह गोने लगवा कि इसमें 50 महिलाओं के संक्या है समानित करने के लिए और उसमें जो भी कलाकार लोगा उसका अलग समानित करना है उन लोगों को बातों कि जो सोसल वर्ग में एक्टिव रहती है महिला उसको समानित करेंगा जी नहीं सब टोटल भागलपूर से है जितने ही भागलपूर के अंदर के महिला है चुकि भागलपूर में ये कारेकरह हो रही है सिलिए भागलपूर में जितने एक्टिव महिला है सोसल वर्ग में उनको समानित के लागगों दर्भंगा मेडिकल कॉलेज में प्रतम क्याडिवरीक स्पाइन वर्क्शॉप का आयोजन शनिवार को हुआ बिहार और्थोपेडिक एसोशेशन एवं एनाटोमी विभाग के सियुगत तत्पाधान में आयोजित कारिकरम के मुख्य आती थी गवर्नर्ण एडवाईजरी बोर्ट के चियर्मेन डॉक्टर एसपि सिंग थे वहीं बैग्ज्यानिक सद्र के अधेक्षिता बिहार और्थोपेडिक एसोशेशन के पूर्वाध्यक्ष एवं भागरपूर के वरी हड़ी रोग विशेश्यक डॉक्टर मनोच चौधरी ने की इस दौरान डॉक्टर मनोच चौधी को प्रशस्ती पत्र देकर सम्मानित किया गया कारिकरम का संचालन डॉक्टर गॉरी शंकर जाने किया भागरपूर के बड़ी पोस्ट ऑफिस के समय बारवी क्यू किंग रेस्टोरेंट का उधगाटन बिहार सरकार के राजस्विस है कानून मन्तरी रामशुरत राई ने शनिवार को फीता काट कर गिया इस दोरान MLC डॉक्टर एन के यादफ विधान पाशर देवेस कुमार भाश्पा जिलादेक श्रोहित पांडे समयत कई अतीतियों ने रेस्टोरेंट के मैनेजिंग डारेक्टर गौतम कुमार और बंटी यादफ को शुपकामना दी वहीं उदगाटन के बाद मंतरी रामशुरत राई ने कहा कि इस तरह कि रेस्टोरेंट खुलने से आम लोगों को काफी सहूलियत होगी और नई तरह का एक विकल्प भी मिलेगा इधर बारवी क्यों किंग के एम डी बंटी यादफ ने कहा कि रेस्टोरेंट में हर तरह की लोगों के लिए सुवधाओं का खयार रखा गया है और बड़े शहरों की तर्स पर भी लोग रेस्टोरेंट में फूट, मौक्टेल और स्वादिस्ट भोजन के साथ कई तरह की सुवधा का आनन ले सकेंगे मौकी पर काफी संख्या में लोग मौजूद रहें सब्सक्राइब के सब्सक्राइब के सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि रुजगार की और बढ़ना चाहिए सब्सक्राइब करना चाहिए इसके लिए हमारे साथ तमाम परिवार के लोग हो रहे हैं तो इसके उपसे तोकरी से जादे बेहतर व्यपार में परतस्म कर सकते हैं यह हमारी सोच है आज बार्बीक्यू की बादरपू शाहर में तो राटम चिकल तोष्ट मान्ये मंतरी रामसुरत राई जी के द्वारा और डिवेज सिंग जो मिल सी हैं इस व्याज़ उनके द्वारा किया गया है यह यह एक वैपार हमने नया प्रतिस्थान हूं किया है बेहार के हर पुरो के बाद स्वस्त होने का प्रकेरिया सी है यह रस्टोरेंट एक बार्बीक्यू किंग के नाम से लाया गया है इसमें 799 में फुल वेज अनलिमिटेट एंड 899 में नॉन्वेज अनलिमिटेट विट विट मॉक्तेट्स सारे उपलब्ध है जो अलग से खाना चाहते हैं मालीजे कि अनकाट अपना सिंगल ओडर करके उनके लिए उपलब्ध है पूरे स्काई लॉंज यहां उपलब्ध है यहां पर बैटके आनन ले हवा का और खाने लाइब मुजिक उपलब्ध रहेगा यहां पर आपको आंच शाम में हुपका बार भी उपलब्ध रहेगा जा रहा है जिसको लेकर शनिवार को हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर जय प्रकाश शिर्हा और अन्य चिकित्सकों ने प्रेस कॉन्फेस कर कई महत्मुन जानकारी दी प्रेस वारता की दौरान सरजन डॉक्टर जेपी सिंहा ने बताय कि विगत वर्सों में हपने मरीजो को आयश्मान भारत योजना का लाब गरीबों के स्वास्ते वं कल्यान को बढ़ावा दीने समेथ विभन ने प्रकार की सेवा सुविधा देने का प्रयास किया है उन्हों ने कहा कि प्राइड हॉस्पिटल में मरीज आफ लाइफ स्पैन डायविटीज क्लीनिक की सुविध उपलब्ध है जिसके माध्यम से 20 मिनट में 30 काडियो मेटाबॉलिक एवा महत्मुन स्वास्ते संकेतों की जाच की जा सकती है खास बात यह है कि इस मशीन से जाच करने पर मरीज को किसी भी तरह की पीडा नहीं होती है और नाहीं बलड दीना पड़ता है डॉक्टर जेपी मशीनों की महत्ता और बढ़ गई है क्योंकि इससे कम समय में रोक का पता लग जाता है जिसके बाद उपचार में सहूलियत होती है मौके बर डॉक्टर अमुरेंद कमार सेंग डॉक्टर देव शिखा कुमारी काकुली सिना सुंदरलाल हजारी समेत कई लोग मौचूद थे यह जो हमारा प्राइड होस्पिटल है इसका जो है कल बार्मी बर्शान को माने जा रहे हैं और आप जानते हैं कि भारत को डायवेटिक हब बला जाता है कि डायवेटिस मरीज की संक्या काफी जादे हैं यहाँ पे और मैं और मेरे परिवार के काफी सदस खुद डायवेट के बारे में पता चला और यह जो इसका रिस्क मसीन है जो आपके सामने है उसके बारे में पता चला तो मैं काफी उत्साहित हुआ यह इस मसीन से यह जावेटिक की जो कॉंप्रिकेशन्स हैं वह मरीज का जांच के बार इसमें फीरा रहित जांच होता है कर इसमेंट का यह नॉन इंवेसीव है psychology कई गस्ट नहीं होता है तीस तरह का diabetic metabolic जो परामेटर से उसका हमको पता चलता है जिससे हमको ये पता चलता है और अगाह होता है कि मरीज में इस तरह का complication future में होने का संभाबना है जिससे कि मरीज को समय रते उसको alert कर सकते हैं और उसको दवाई को मोडिफाई कर सकते हैं यह और भी कुछ चीज का ज़रुत है तो वो हम लोग कर सकते हैं सहरसा के बैसनात पूर इसे तेस पियाई शाखा से 23 अप्रेल को हुई 1.25 लाक रुपी के सोना की चोरी मामले का खुलासा कर दिया गया है इसको लेकर बताया जा रहा है कि बैंक में कारेरत कर्मी के मिली बैंक में रखा 2710 क्राम शोना चोरी हो गया इसको लेकर पुलीस द्वारा चानवेज शुरू कर दी गई और मामने के नियमित चाच एवं कर्मियों से पूस्ताच के अधार पर पुलीस को इस रूट कार्ण में बैंक कर्मी के शामिल होने की जानकारी मिले वहीं स्टोरी की घटना को लेकर बैंक मैनेजर ने बैजनातपूर ओपी थाने में बैंक में कारेरत आउटसोर्स के कर्मिशारी के खिलाफ चोरी का मामला दर्ज करवाया है जबकि लॉकर के चावी रखने वाले दो बैंक कर्मी प्रतियोश और अशोक उराव पर भी चोरी में सनलिप्तिता के कारण बैंक प्रवंदक की ओर से निलंबित कर विभाग के कारेवाई शुरू कर दी गई है बैजनादपूर इस्तित स्टेट बैंक के ब्रांच से लॉकर से इसके सफाइकर में उनियस मल्ली के द्वारा चोरी कर ली गई है जिसके कांट दर्ज करके अनुशन दान जा रही है क्या चोरी की गई है उसमें कुछ गोल्ड वगरा जो लॉकर में रखवा था उसी की चोरी पताएंगे तो इसमें जो मल्लीक जी है और अग्यात लोग भी है देखते हैं इसमें किस-किस लोगों की सनिप्ता है और तुरत कारवाई करते हुए हम लोग एफायर दर्ज किये और जो भी उसमें जहां जिनकी जवावदाई बनती थी ततकाल जोएंट कस्टोडियन उसको इमेडिये से उसको सस्पेंट कर दिया गया उस में जो भी वहां पर रोकुक था उसको इमेडिये तूरत हम लोगों ने उसको करा दिया शाका में भी बाहर चें़ लोगों प्रशासन के निर्देश पर आतिकर्मन हटाओ अभियान चलाया गया कारेपालक पता अधिकारी अविनक कुमासी और शंभू सरनराय और थानादेक्ष लाल बहादूर के मौजूदकी में प्रशासन का बुल्डोर सचलाया गया इसमें नगर परिशर छेतरी के स्टेशन रोट दिलगौरी और कृष्णिगर और मोर सहित अनी जगों से अतिकर्मन हटाया गया इस दोरान अधिकारियों के अलावा नगर परिशर के कर्मिचारी सहित काफी संख्या में पुलीस कर्मी मौचूद थे पिर पैती रेफरल स्पताल में जंगलों का अमबार पड़ा हुआ है जबकि कर्मिचारीयों के अवास के आसपास भी घना जंगल है वही रेफरल स्पताल के ओपेडी कक्ष में तैनार डॉक्टर भी डियूटी से गायब दिखाई देते हैं जिसके कारण असपताल आने वाले मरीजों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है इधर असपताल के इस अव्य वैवस्था को लेकर मरीजों ने बताए कि काफी देर से वे लोग असपताल में हैं लेकिन यहां कोई डॉक्टर नहीं होने के कारण मरीजों को सही समय पर स्वास्ते सुविदा नहीं मिल पाती है वहीं इस मामले पर जब रेफरल असपताल के प्रभारी सुकेश कमार से पूछा गया तो उन्होंने बताए कि डॉक्टर नीरज कमार ड्यूटी पर तैनात थे लेकिन मरीजों ने जो शिकायत की है उस वक्त वोवर थोड़ी देर के लिए सौचाला गए थे साथ ही उन्होंने अस्पताल के साफ सफाई कराने का भी भरोस्ता दिलाया और अंत में चलते चलते फिर से एक नजराज की हेडलाइन्स पर तेजर अफ्तार अंतर ट्रक ने चाचा भातीजे को रोंदा मौकी पर हुई दोनों की मौत आक रोशित लोगों ने चालक की जम करकी पिटाई स्वास्तिके इंदर प्रभारी ने पतका दुरूपयों कर सरकारी योजनों की राश्री परिवार की खाते में क्या ट्रांस्तर पांच सदसे टीम ने शुरू की जाच विश्वशर अभवर में आग और बीपेसी प्रश्ण पत्र लीक मामले में पूर्व शांसत ने सरकार पर खड़े के सवाल कहा घुटाले बासों को बच्छाने के लिए रची गई शाजिस राश्री रोग अदालत में 1500 मामले का हुआ निश्पादन 6.46 लाग की राशी पर हुआ समझा था और पीजी तिहास भुभाग में वख्यान माला का हुआ आयोज और वक्ताओं निकाह दिकारों के साथ कर्टवियों के प्रती रहे जागरू फिलाल इस बुलेटीन में इतना ही नवश्कार